हेलो एवरिवन वेल्कम टू डिकोट इक्जाम डिफेंस मैं हूँ नूरुस सलाम और मैं स्वागत करता हूँ डिकोट इक्जाम पर दोस्तो डिफेंस एक्जाम में हमारे जो अपकमिंग एक्जाम है पहली चीज़ तो मैं आपको बताओ दो भाई एंडिये का नोटिफिकेश को डिफाइन किया जी के पेपर के लिए काफी सारे बच्चे इसके लिए परिशान थे कि सर्फ जीके के पेपर के लिए हम क्या स्टैटेजी बनाएं और किस तरीके से चीजों को करें तो इसमें हमें काफी सारी चीजों पर ध्यान देना है काफी सारी चीजों का मतलब क्या है कि जैसे की सिस्टमेटिक तरीका होता है अब जब हम जीके के पेपर में देखते हैं तो बहुत सारे सब्जेक्ट उसमें होते हैं लेकिन आपको देखना है कि आपके कौन से एरिया स्ट्रॉंग है और उसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी रन नीती या अपनी स्टैटेज बनानी है मेरे अकॉर्डिंग नहीं है अब आज हम बात करेंगे कि जो भी टॉपिक्स हैं मैं टॉपिक सब बता दूगा और उसमें क्या क्या इंपॉर्टन चीजें वह भी बता दूगा है ना वह टॉपिक्स मैं आज डिसकॉस करूँगा इसमें देखो भार से बहुत ही है तो इसमें हमने कोशिश कर रहा हूं कि मोस्ट इंपॉर्टन टॉपिक्स को यहां पर आपको सामने ले क्या हूं दूसरी चीज वाट नौट टूडू क्या नहीं करना है उस पर आपको फोकस करना है इन दो चीजों को अगर ध्यान लेके चलोगे तो हमेशा से हो जाएग से फिरियबसी को आता है से सब चीजें उसमें अती है अब मेरा यह मानना है कि अगर लोग सब्निकोर आप साइस्ट पर मधवन बहुत ज़रूरी हैं आप साइसन्स की हो या ना हो, science पढ़ना बहुत जरूरी है, अब बहुत से बच्चे सोचते हैं कि उनका science background नहीं है, तो वो कैसे पढ़ेंगे, यहाँ पर general science आती है, general science मतलब जो एक non science background वाला बच्चा भी ठीठा तरीके से पढ़ेगा, तो कर ले जाएगा, ठीक है, दूसरा area जो मैं focus करता हूँ, मेरा मानना है कि जो आप बच्चा असानी से पकड़ सकता है, वो है पॉलिटी का, पॉलिटी का area जो होता है, प्री डिफाइन होता है, और पॉलिटी एक ऐसा subject होता है, जो सबको समझ में बहुत आता है, तो आप इसमें भी अच्छा कर सकते हो, और तीसा area जो होता है, यह आपकी मेनत के उपर डिफेंट करता है, कि आप उसे कितना कैप्चर कर ले तो वह करेंट अफेर का, पाकी हिस्ट्री जोग्रफी है ना, और economics का area है, इसमें जो questions आते हैं, काफी बार नए सिरे से आ जाते हैं, बच्चे इसमें नहीं कर पाते हैं, इसके लिए आपको एक ल जिहान देते हैं, तो चलिए topic-wise, subject-wise एक-एक topics को हम discuss करते हुए चलते हैं, कि क्या-क्या आपको पढ़ना चाहिए, last moment क्या-क्या revise कर लेंगे, आपको वेपर में चीजें आपको मिल जाएं, तो हमारे पास पहले नंबर के आता है science, विज्ञान, अब जब आप science की बात करत पासरी, तीसरा आपका biology, ये तीन एरिया आपके cover होते हैं, अब ये जो तीन एरिया हैं, इन में कैसे कैसे question कहां कहां से आते हैं, उन पर हमें थोड़ा सा ध्यान दे रेना है, जो को पहली चीज तो मैं आपको बता दूँ, कि दोस्तों, physics पे आपको optics part को छोड़ना नहीं ह optics मतलब प्रकाश मिती को बिलकुल ही मत छोड़िएगा, इसको अच्छे तक लिएगा, एक question definitely बनेगा, फिर एक question आपका sound and wave से बनेगा, दौनी और तरंगे, यहां से question बनता है, इसको मत छोड़िएगा, ठिक मैंने इस पर वीडियो भी बनाए हुए हैं, तो मैं फोकस करना आप इन वीडियो उसको जरूर देख लेना, प्रीवियर से question के form में मैंने वीडियो बनाए हैं, एक पार्ट में मैंने थोड़ा सा theory पढ़ाई है और एक पार्ट में वीडियो बनाया है, तो आप उसको जरूर देख लेना, ठीक मैंने master वीडियो भी डाला, physics का, उसको सकते हैं साउंड एन वेब देख सकते हो ठीक आप हीट पर सकतो ही थर्मो डैनिमिक्स का है ना इस टॉपिक में कोशन अच्छे कासे बनते हैं है ना बाकि ग्रैविटी जरूर देख लिजाए ग्रैविटी एक अच्छा टॉपिक इसको भी मैंने पढ़ाया हुआ है तो अगर देली लाइफ देली लाइफ में जलने वरी जो केमिस्ट्रिय अरे पढ़ लोगे तो काम चल जाएगा भी आपका यह तो बायो वक्त बायो के एरिया में आपको काफी सारी चीजहों को करने देखना है यहां से अमेंशा कोॉच्छन बनता है वे आपका डीजीज इस का यहां से मिलेगा इसके लावा को बाइयो के अंदर वाला पार्ट ऑप उस पार्ट से भी कोश्टन मिलेगा इन्वाइर्मेंट में देखो आपका नेशनल पार्क में वीडियो बना रखा है तो वाइड लाइफ सेंचुरी पर वीडियो बना रखा है तो उसको जरूर से दिखान करके देख लेना उसको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक में डाल लग है आप उसके लिंक को देख सकते हो और अच्छे से उसको स्टेडी कर सकते हो ठीक है डिजीज ठीक है बायो की सीरीज मैंने चलाई हुई है उसमें डिजीज में बहुत जल्दी ही अप्लोड करूँगा एक सबकुछ बढ़ा दूगा तो वेट एंड वाच एक कोशन आपको को मिला है और किस जोज के लिए मिला है इसको शडूर देख लीजेगा बहुत इंप्टरण नोबल प्राइस प्लेस अभी मिला हुआ है यह इंप्राइस आपके लिए इंपॉर्टन ने न देर आ और भूपला में सकता है ईंवायरमेंट के अंदर आपका इक बन सकता हूं वह रामसार में anसार संब्मेलाण के उपर बन सकता है या वैंक मी वह न जो यह कहarti बन सकता है देखो एक्चुली current affairs से relate करके आप बना सकते हो इसमें current affairs से related काफी सारी चीज़े आपके paper में आ सकती है अब क्या सकती है उसको बहुताता हूं देखिए उसमें क्या है इसमें आपका अब देखिए रामसार साइड में आपकी दो नई साइड अभी बोल गएं designated की गई इंडिया में है ना एक आपका कबरताल है और दूसरा असन ठीक ये दो एरिया आपके रामसार साइड में जोड़े गए है कबरताल इस इन बिहार एन असन इस इन यूके यूके मीन्स उत्राखंड ठीक है ये नए आपके वेटलेंड के साइड को डिस्कवर्ड किया गया है तो याद रखिएगा ये दोन के लावा देखो बहुत सारी अलग-अलग साइंटिफिक करेंट अफेर्स की कोश्चन बन सकते हैं जैसे की एक कोश्चन यहां पर आपका बन सकता देखो मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं बाकि आप इसको देख लेना नासा नासा और इस रों ने मिलकर एक सैटल साइट छोड़ा गया है ठीक इस सैटलाइट का मेन एम क्या है ठीक है इस पेस की जो भी सिच्टुएशन से उसकी अवेर्नेस को बताना ठीक है और क्रियेटिंग क्रियेटिंग सेफ एंड शस्टेनेबिल इस पेस इस का मेन का में काम है कि एक सेफ और सस्टेनेबिल इस पेस का इनवायर्मेर्मेंट बनाना ठीक है और तरह जो निशार सैटलाइट है इसमें इस मेں जो रडार लगहेहें उसको भी निशार के नाम से ёना जाता इसे यादा कि यार्दा करेगा ये एक थोड़ा इंपोर्टेंट है साइन्टिफिक पॉम में इसी तरह से आपके पास एक और करेंट अफेर है ना वह है बहुत या क्या ग्लोबल कि हिमालियन कि एक्सपेडिशन कि जो है यह एक आपका और्गनाइजेशन है इसने यूएन का ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन अवार्ट जीता है तो यह याद रखना यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसको मत भूलिएगा ठीक है जी एच इए इसको शौर्ट में बोलते हैं जी एच इग्लोबल हिमालियन एक्सपेंड डीचर ठीक है यह बेसिकली एक संस्था है जो हिमालिये के आसपास के छेतरों में काम करती है इसे हैं देखिएगा इंपॉर्टेंट है और इस पर अगर थोड़ा सा भी अगर फ्रें से उसमें अगले नंबर पर चलते हैं कि दी एस्टी और आई आई एस्टी ने एक सोलर कि पीवी हब को जन्रेड किया है ठीक है कापर शिब पूर में और यह शिप पूर कहा है वेस्ट बंगॉल में ठीक है कि अभी इसे यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने इसको लॉंच किया है इसे याद रखिएगा और यह स्पेस डिपार्टमेंट के लिए एलोकेटेड है इसको ध्यान रखने वाली चीज है इसे ध्यान रखना आप लोग कि चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं और साइंस अंटेक से रिलेटेड करेंट अफेर्स में देखो साइंस टेक में कि अब ही क्या है इते यू के एईएव के इंवांडमेंटल मिनिस्टर ने यह मतलब कि यू मतलब यूरोपियन यूनियन यूरोपियन यूनियन के इन्वार्मेंटल मिनिस्टर ने नेट जीरो एमिशन का टार्गेट लिया है ठीक है और यह टार्गेट पूरा करने के लिए यह रखा है यह जार पचास ठीक है और यह जो एग्रिमेंट हुआ है यह हुआ है कहां पर लगजम बर्ग में अन्हां हुआ हुआ है और इसमें बोला गया नेट जीरो एमिशन करना जीरों गार्बन डियोक्साइड या किसी भी तरह की गैसिस का चलो एक और आता है आपका इंप्टेंट साइंस से ही रिलेटेट करेंट अफेर्स कि वर्चर में है ववर्चर कंजर्वेशन में सेंटर स्टैबलिश किये गए है कितने स्थेच मेंब पाच सटेट में किये गए हैं यह स्टेट कौन-कौन से हैं त्रीपूरा çizuk त्रीपूरा ख Islam 먹고 अपना उतरभ्धेश करनाम जी Bis तिक महाराष्ट्रा तिक और तमिल्लाडू इन पांच राज्यों में वल्चर कंजर्वेशन सेंटर लगाए गए हैं ठीक इसे याद रखेगा तेकि नेश्टनल वल्चर एक्षन प्लान के तहर इसको बनाया गया है वल्चर हमारी इंडेंजर्ड स्पेसी से इसे याद रखे है ओके चलिए यह तो हो गया हमारा एक इंपोर्टन करेंट अफेर कि यह इन्वार्मेंट से रिलेटेड और आपके जितने भी साइंस से रिलेटेड चीज़े हैं उनको हमने बता दिया तिक अक्टूबर 24 हो हमाने वर्ड पोलियो डे को करते हैं हर साल इसे याद रखिएगा ठीक है 1988 से हम इसको हर साल बना रहे हैं इसे याद रखिएगा और लगबग हमने 99% पोलियो को वर्ड से क्या कर दिया है इसको ध्यान रखिएगा ठीक यह एक इंपॉर्टन चीज थी इसको ध्यान रखने वाला है अगर आप इसे ध्य पीज़ादा इसमें आपको इधर उधर जाने की जरूवत नहीं है अब आते हैं अगले नंबर पर चलते हैं अगले नंबर पर पहुंचते हैं तो हमारे पास एक बड़ी द्यूज है आई एन एज कावारत्ती है ठीक है इंडियन नेवी में कमिशन हो गया है ठीक है यह क्या है यह एक संबरीन है ठीक है यह भारत में खुझ से बनी हुई एंटी संबरीन वार्फियर स्टील है ठीक है इसे याद रखिएगा वार्फियर स्टील कॉर्वेट्टी है इसे द्यान लखिएगा ओके चलिए यहां से आगे बढ़ते हैं बाइद आगे बढ़ने से पहले बता दू कावारत्ती लक्षदीप का कैपिटल है इससे द्यान लखना है चलो अब अगला जो न्यूस है वो है एनी मिया मुक्त भारत का एक इंडेक्स रिलीज हुआ है एनी मिया आपकी एक रखतलता नाम बिमारी है और यूनियान मिनिस्ट्री ओफ हेल्ट एंड फैमली विल फेयर ने यूनिसेफ के साथ मिलकर ये इंडेक्स रिलीज किया है और इसमें जो है नम्बर वन स्टेट भारत में जो एनीमिया फिरी है नंबर वन स्टेट जो एनीमिया मुक्त है वह हर याना इसको याद रखना थिक है यूनियन मिनिस्ट्री कि आफ हेल्थ एन फैमिली वेलफेर ने यूनिसट्री के साथ मिलके से शुरू किया है इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो ग्लोबल कि आयोडी इन डेफिशेंसी डे कि आयोडी की कमी से होने वाली जो डेफिशेंसी डे है वह कब बनाते हैं 21 अक्टूबर को बनाते हैं इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इंपॉर्टन न्यूज है और ध्यान देने वाली है इसको याद रखोगे तो काफी सारे कोश्चन पेपर के आप कर सकते हो ठीक है असली कि तरिवागे बड़ते हैं और माला बार एक्स जो उबी हाल में हुए कौन requires science के अंदर वह भी आता है माला बार जो आपकी एकसोसाइज हुई है नेवी एकसोसाइज इससोरा की नウाल एकसोसाइज है ठीक है इसमें कौन-कौन-से देश श्माल है ठीक है को इसमें आ कि जैपैन कि इंडिया कि यूएस और रिसेंटली इसमें जोइन कर लिया और इस्टेलिया ने भी तो यहां रखेगा इंपॉर्टन्ट है कि अब यहां से आगे बढ़ते हैं और चलिए आगे बढ़ते हैं तो आई एस ए इंटर्णेशनल सोलर अलाइंस ने अभी तीन अवार्ड की घोशना की है और उसमें पहला अलब और है कलपना चावला अवार्ड है ना दूसरा है विश विश्वरया वार्ड और तीसा है दिवाकर अवार्ड तो यह अवार्ड सब को अलग अलग मिला ठीक यह अवार्ड देने के लिए इंटरनेशनल सोला इलाइंस 2015 में बना था और भारत में इसका हैड़ वाटर रखेगा ठीक और अंतराशिस और गडबंदन के नाम तो जाना जाता है फ्रांस और भारत के जो दोनों हैड है एक्जीक्यूटिव के उन्हों मिलके बनाया मोदी जी और फ्रांसेस होलेंडे ने मिलके और इस बार जो कल्प्रा चावला वार्ड है इसे हर्याना की सीम ने दिया ठीक है और किसको दिया डॉक्टर भीम सीम को कैसे डॉक्टर भीम सिंग ठीक है यह दखेगा और डॉक्टर आइशा को दिया डॉक्टर आइशा को डॉक्टर आइशा जो है वह भारत की नहीं यह तो आयटी डॉक्टर भीम जी में आयटी दिली के हैं लेकिन जो डॉक्टर आइशा है वह यू एई की है ठीक है साइंटिफिक फील्ड में य यह नीदल लेंड और यूरोप की रीजन ठीक है मैं जो बोल सकते हैं एशिया और पैसिफिक को में जो बोल सकते हैं कि कॉपरेशन करने के लिए जापान को दिया गया है किसको दिया गया जापान तिक इसे याद रखिएगा और दिवाकर अवार्ड जो है आरूशी इंस्टि इंट्यूट को ठीक है यह बेस बोल सकते हैं कि सोले एनरजी की फील में काम करने हो रहे तो साइस्थान और इसे उनको दिया गया तो यह याद रखिएगा फ्रेंड्स ठीक अब यहां से आगे बढ़ते हैं और एक साइस का और कोशन है दुनिया का सबसे बड़ा जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट कहां पर स्टेबलिश किया गया वही गुजरात में किया गया ठीक है यहाद रखिएगा गुजरात में साउध गुजरात में स्टेबलिश किया गया ठीक इसको ध्यान रखिएगा यह तो हो गया हमारा साइन्स से रिलेटेड जितने भी छोटे मोटे करेंट अफेर्स और जो भी इंपॉर्टन टॉपिक थे अब हम आगे बढ़ते हैं पॉलिटी की तरफ है ना अब देखो दोस्तों पॉलिटी में क्या है पॉलिटी में बहुत सारे टॉपिक्स है मैंने इस पहला आपका जो इंपॉर्टन टॉपिक है वह एंटी डिफेक्शन लॉव इसको जरूर अच्छे से पढ़ने ना दोस्तों क्योंकि एंटी डिफेक्शन लॉव अभी नागलेंड में और कई जंगा पर लगा है और कई सारे नेताओं के उपर यह लगा है तो उसकी वज़ जो तो उस ने तहर यह काम चला है और कौनता है दस्मी सूची के अंदर दस्मी अनुसूची के अंदर आता है तो फोड़ा सा ध्यान करने ना थीक है पॉलिटी का सबसे पहला इंपॉर्टन टॉपिक जो मुझे लग रहे हैं कि पेपर में आ सकता है इस्पे इसमें कि ठिक सुप्रीम कोर्ट काफी जादा और हाइज कोड़ काफी जादा न्यूज में क्योंकि अभी क्या है कि कई सारे जज्जमेंट दिये हैं दूसरा अंध्रप्रदेश गौर्णमेंट के साथ इनके कुछ पंगे चलने हैं अंध्रप्रदेश के सीम हैं उन्होंने सीनियर मो लगाएं गये हैं कि अमरावती कैपिटल बना है उसमें उन्होंने बहुत सारा लैंड अपने नाम कर रखा और काफी बला बला बड़ा लंबा चोड़ा उन्होंने खत लिखा था उसको लेकर काफी बवाल भी हुआ ठीक है और फिर हाई कोड ने क्या किया हाई कोड ने यहां पर क्या लगना चाहिए प्रेसीडेंट रूल लगना चाहिए अब यह तो इलीगल हो गया लेकिन क्या चलना है दोनों के बीच एकदम लडाई चल ली आंदर प्रदेश और हाई कोड या जुडिश्री के बीच में तो जुडिश्री इस वक्त तो बहुत इंपर भी थोड़ा सा देख लेना एमर्जेंसी एमर्जेंसी क्या होती है एमेंजंसी पुर्विजन तीन तरह की अमर्जेंसी होती है 352 356 और 360 इसको बहुत अच्छे असदेखना कोशन बन सकता है ठीक इसके लावा आपका election commission से question बनेगा election commission election commission कि power election commission क्या है क्योंकि चुनाओ बहुत जणा जगाly चल रहे हैं कही जगाly पचिम मंगाल पे चल तो चना यह तो काफी महौल चल ला तो election commission से कोशन definitely बनेगा फिर कया कौन बहुंगा यह तो मैंने आपको वीडियो में बनाया है यह बताया है था अपने मास्टर वीडियो में उसको देख लेना Constitutional एंड नॉन Constitutional bodies के उपर भी थोड़ा सा फोकस कर लिजेगा वीडियो सेप्रेट बना रख़ा है देख लेना अच्छे से देख लिजेगा ठीक यह आपके पॉलेटी के अच्छे टॉप्वाटे टॉपिक है ठीक अब देखो अब जो वह बताएं जा रहा हूं कि जो काफी जादा इन वेजबिल लेता है और नीज में रहता है तो वह टॉपिक आपका है पॉलिटिकल पार्टीस पॉलिटिकल पार्टीस मतलब कौन सी पार्टीस को पॉलिटिकव पार्टी नेशनमट्यस पहले होने का दरजाद कभ और किस क्लॉ coffee मिलता है इसको जरूर देखनें ना कोशन बन सकता है अच्छा कोशन मनेंगा इसे ध्यान कियेका फिर अभी फार्मर बिल पास हुआ है फार्मर बिल को लेकर बहुच सारे बवाल चल ले है चल ले कि न हिर्णा अब इस बिल पर तो कुछ महीं शायर ना पूछे पेपर में लेकिन बिल क्या होता है यह पूछ सकता है बिल के टाइप पूछ सकता है और यह बिल कहां वे पास होते हैं यह पास होते हैं पार्लिमेंट में है ना और अभी ड्यू टू कोविट पार्लिमेंट के सेशन को लेकर काफी ज्यादा गर्मा गर्मी चली कि वह कोविट की वेसर सेशन नहीं चलाएंगे तो पार्लिमेंट के सेशन कितने होते हैं है ना और क्या पार्लिमेंट जब सेशन में नहीं है तो कोई स्पेशल सेशन चल सकता है यह सब कोशन यहां पर बन सकते हैं तो फार्वर बिल से लेकर काफी सारे कोशन नए नए निकल रहे ह कौन सा बिल कौन सा होता है और नेरी बिल है कि आपका ये एनुवल फाइनशल स्टेट्मेंट या मनी बिल है तो किस-किस तरह के बिल होते हैं वो सब चीजे आपको थोड़ा सा क्लिया दखना है और पार्लिमेंट के अंदर ये सब चीजे आती मैंने इस पर वीडियो बना प्लस आपके साइंस के 25 कोशन रहते हैं आपका कट आफ तो इसी से की लिए हो जाएगा अभी मैं आपको बताता जाएगा कि और क्या करना आपको कैसे कैसे चीजों कवर करना है तो उसको देखिएगा तो ये तो हो गए पॉलिटी के और टॉपिक आप देखो अगर हम बात शबत करते हैं कि तो काफी सब्थी चीज है पॉलिटी की रानिंग में रहती है जैसे कि प्रोजिक्ट विस्ता नहीं परजेक्षान प्रोजेक्षिर इंडिया कम और द्रोधियक्षान देन ऊण बनानौ देना है पेड़ का जो बचे कुछ पेड़ उसको अटा दोगे तो और पल्यूशन बढ़ जाएगा मैनेज नहीं होगा तो काफी बवाल चल रहे हैं तो यह प्रोजेक्ट रिस्तारा भी एक अच्छा प्रोजेक्ट इंपॉर्टन्ट है एंबिशेज द्रीम प्रोजेक्ट औफ बीजेपी गवर्मेंट है ना पार्लीमेंट नहीं पार्लीमेंट मनाने का पुरानी पार्लीमेंट से बहुत बड़ी पार्लीमेंट है तो क्यूं बना रहे हैं और इसमें लगबग 30,000 करोर रुपे तक का खर्चा है मोटा मोटा अभी और जैसे सब पेपर पढ़ेंगे तो आपको काफी सारी नहीं नहीं चीज़ें वहाँ पर पता चलेंगी फिलाल पॉलिटी के जितने भी इंपॉर्टन टॉपिक थे मैंने आपके सामने यहां पर लग दिया है चलिए यहां से आगे बड़ते हैं अब आते हैं करेंट अफे इंडिया की रैंग क्या है ना 94 रैंग और बढ़ी की घटी तो यह थोड़ा सा ध्यान रखियेंगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स कौन जारी करता है तो कैसे कैसे कोशन बन सकते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स को ज़रूर देख लेना ठीक फिर अगर हम बात करते हैं तो आपक वर्ड फूट डे इस पर कोशन बन सकता है वर्ड फूट डे कब मनाए जाता है तो बहुत 17 अक्टूबर को मनाए जाता है इसको ध्यान अखना अगर हम आगे बात करें तो हमारे पास आता है स्टेट एक रिपोर्ट है जो काफी ज़्याद है चर्चा में स्टेट ऑफ हुआ सिर्विस रिपोर्ट, या रिपोर्ट कॉन जारी करता है तो डबलू एम वर्ड मेट्रोलोजिकल और इसे जारे जारी करता है इसे याद रखिएगा और यह बेसिकली क्लाइमेट के उपर रिपोर्ट जारी करी है और काफी सारे बड़े-बड़े इसके अंदर इसके अंदर इशूस बाहर निकल के आया है तो यह काफी चर्चा में र 2022 तक क्या होते हैं यह भी पढ़ लीजेगा है ना और कमेंट सेक्शन में इसके बारे मुझे जरूर बताना है ठीक मैं वेट कर रहा हूं मैं जाना चाहता हूं कि आप लोग मेरे बताई चीदों पर वर्क करते हो कि नहीं ठीक फिर आता है कपीला कैम्पियन किस मंत्राले द च्राना अब्दुलकलाम एपी अबुलकलाम की बड अनिवर्स्टी पर शुरूं किया गये प्रोग्राम था फिर एक प्रोजेक्ट है मिशन शक्ती मिशन शक्ती हाल में ही किस राज में शुरू किया गया तो वह राज था आपका यूपी उत्तरपदेश ठीक है यह मिशन क्या है महिलाव की शशक्ति करान के ऊपर बना हुआ एक मिशन है इसे ध्यान रखिएगा और जिसके तहद इंडिया में महिलाव के उपर जितने भी शोशान हो रहे हैं उसकी कंप्रेट निखवाने के लिए पुलिस स्टेशन के ये रेंज को बढ़ाया जा रहा है छिक इसको हो है फिसे हरे पास इंडिया का पहला मल्टी को मॉडल है लॉजिस्टिक पार्क попроб कम slower मैं पर बॉडर डिस्प्यूट चलना हैं कि समय और मिल्सुरम के बीच में यह बॉर्डर डिस्प्यूट आज करनी काफि पुरान नहीं और यह बोल सकते हैं कि चाचर और लूशिया प्लेंश को लेकर चलना है यह अंग्रेजों के समय से बावाल चलना है तो यह अभी तक सुद्रा नहीं अभी इस पर इशूस बने हुए है तो असन की लोकेशन मैप बहुत इंपोर्टन इसे याद रखिएगा ठीक फिर आता है इसको इसको ने अपनी फूर्ट प्रोसेसिंग यूनिट अभी हाल में कहां शुरू की किस राज में सिक्किम में की इसे याद रखिएगा सिक्किम और यह प्रोजेक्ट 2021 तक कंप्लीट हो जाएगा और काफी एंबिश्यस प्रोजेक्ट है ठीक है फिर एक करेंट अफैर है कि नाटो ने अपना हाल में ही नया स्पेस सेंटर कहां पर स्टैबलिश किया तो आंसर है जर मनी जर्मनी में रैम स्टीन में इसे याद रखिएगा ठीक फिर देखो एक बताना बूल गया था पॉल कि जम्मू कश्मीर में पंचायती राज ववस्ता लागू कर दी गई है तो पंचायती राज के उपर कोशन बन सकता है पंचायती राज दिवस हम अब इस अप्रेल को बनाते हैं ठीक उनिस सो तिरान नवे से लगातार मनाते चले आ रहें इसे याद रखिएगा और हाल में पंचायती राज ववस्ता भारत के किस छेतर में लागू किया गया जम्मू कश्मीर में इसे याद रखिएगा बहुत इंपोर्टेंट न्यूज है आपकी ठीक फिर एक एकनोमिक से रिलेटेड न्यूज है ठीक एक रिपोर्ट आई है दा फ्यूचर अफ जॉब्स रिपो 2020 तो इस रिपोर्ट को किसे जोरी किया है वर्लड एकनोमिक फोरम ने यह यार रखेगा पूछा जा सकता है कि रिपोर्ट को किसने जोरी किया है ठीक है और इस रिपोर्ट के तायर बताये गया है कि 85,000,000 जॉब अब दो हजार पच्चिस तक आने अले समय में क्या होंगी प्रभावित होंगी ड्यू टू डिस कोविड-19 है ना चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो करेंट अफेर्स में हमारे पास करेंट अफेर्स में बहुत सारी चीज़े हैं तो इसमें आगे बढ़ते हैं और अगले नंबर देखते हैं एक कमेटी कमेटी है आपकी इंजेती श्री निवास कमेटी है ना यह जो कमेटी है यह कमेटी किस लिए बनी यह कोशन आ सकता है ठीक तो यह किसलिए बनी है यह इंटरनेशनल रिटेल बिजनिस डेवलप्मेंट आइफसी में इंटरनेशनल बिजनिस रिटेल को समझने के लिए बनी है इसके बारे में बनी है तो यह पूछ सकता है इसे ध्यान रखेगा ठीक है और इंटरनेशनल फाइनेशनल सर्विस सेंटर अ है ठिक लगा कि फिर इक करेंट आफियर आतीं है अगली इंडेन नविसे रिले इंडी stuk नेवी ने हाल में ही पहला बैथ निकाला है first batch of women pilot women pilot और उसकी पहली women pilot कौन कौन सी है उनको याद रखिएगा lieutenant दिव्या शर्मा तिक फिर आती है lieutenant शिवान की और तीसरे नमबर पर lieutenant शुभांगी स्वारूप तो पहले बैच में तीन वेमन पाइलेट है और नेवी की पहली तो पूछा जा सकता है तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ठीक है फिर आपके पास एक इंपॉर्टन जोजना आती है करेंट अफेर के अकॉर्डिंग किसान कि सूर्योदे योजना है ना यह मोदी जी की ने इस लोजना को लॉंच किया है कहां पर गुजरात में ठीक है और इसका में एम है पावर या बिजली सप्लाई करना दिन के टाइम में ठीक है इन डे टाइम फॉर इरिगेशन इरिगेशन मतलब सिचाई के लिए ठीक है पाच बज़े से सुबह पाच बज़े से शाम के नौ बज़े तक खेतों में पावर सप्लाई करना किसान सूर्य योजना यह लॉंच ही गई है इस याद रखिएगा अरे एक और करेंट अफेर आती है नेक्स करेंड अफेर आती है आपकि downloads my और और नो सर्विश पॉलिश्य हाल में किस देश्में ने लॉंच किये यह ना तो नो मास्ट नो सर्विस लुंच करने वाला देश है आपका बांगलादेश important है इसे याद रुकिएगा और देखते हैं अगली current affair हमारी है फेनी ब्रीज फेनी ब्रीज कहां पर है यह पुछा जा सकता है ठीक है और हाल में ही फेनी ब्रीज complete हो जो पर है राम गड़ शोले वाला राम गड़ बल्कि यह बांगलादेश का राम गड़ है इसे याद रखिएगा है ना और यह जो है यह भारत के साथ connected है कहाँ से सब बूरुम में इंडिया में और राम् तक connected है ठिक और भारत की मदद से यह बिरिज बन के दिसंबर में इस महीने स्यार होना है तो इसे याद रखिएगा और ये तरीपुरा को किस से जोड़ा है तरीपुरा को बांगलादेश से जोड़ा है इसे याद रखिएगा तो फेनी बिरिज कनेक्टेड इंडिया और बांगलादेश और इसे याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है थिक फिर भारत का पहला राज जिसने वेजिटेबिल्स पर कि MSP फिक्स कर दी है वह कौन सा बन गया के दला इसे रियान रखिएगा फिर मेरी सहेली कि इनिशेटिव किस ने लॉंच किया इंडियन रेलवे ने यह बहुत इंपॉर्टेंट है इसको ध्यान रखना दोस्तों ठीक रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने से यूज किया विमेंस की सेफटी के लिए है ना विमेंट पैसेंजर के लिए बेसिकली किया गया है और कि आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास आता है कि एक इंपॉर्टेंट करेंट अफेर है और वह इंपॉर्टेंट करेंट अफेर्स तोड़ा कल्चर है ठीक हाल में ही सर्णा रिलीजन को मानेता मिल गई है हीर। और या मैंने सेंशेट में जोड़ा जाएगा जो हमारा शेंशेट अभी शुरू हो रहे है थो 2121 का उसमें यह जोड़ा जाएगा संड जो होते हैं यह अपना कि एक अलक रिजन बना है और यह अपने आपको हिंदु धरम से अलग हैं और यह अपना अलग धर्म बनाने के लिए काफी समय से क्या कर देते हैं लगे हुए थे और यह ट्राइबल गुरूप है और यह ट्राइबल गुरूप किस स्टेट से बिलॉंग करता है तो इसे जहाना किएगा यह सर्ण रीजन न्यूज में है किस राज में जहारखंड म से रिलुजन को मानता देने के लिए पास किया गया है और यह हमारा सेपरेट ग्रीजन भी हो गया है और इसको सेंसेफ तो जड़ बी दिया गया है तो इससे यादख रखिए कि सण्ड़ना रिलिजन को लेकट ध्याना लखना थिक इंपॉर्टंट है और यह आपके पेपर में आ सकता है तिक इसके लावा मोधी जी पर एक करेंट अफेर है इसको ध्यान रखिए गा मोधी जी हमारे एक इनार्गेशन करके आए हैं किस इसका इनार्गेशन करके आए हैं ठीक यह गए थे आपका उडीशा और उडीशा में ITAT की बील्डिंग को लाउंच किया है ठीक कटक में कहां पर कटक में ITAT मतलब इंकम टैक्स अपिलियेट क्रिविनल की बील्डिंग को इन्नोंने लाउंच किया है ठीक और और मोदी जी ने ये घर बैठे ही किया है ओनलाइन है ना लेकिन उडिशा में ये सब हुआ है और उडिशा के जो सीम थे नवीन पतनायक और यूनियन मिनिस्टर धर्मेन प्रधान रविशंकर प्रसाद और कई सारे लोग इसमें शामिल थे इसे ध्यान रखेगा अब फैरी को लांच किया है तो इसके कहां पर गुजरात में हजीरा से सूरत के बीच में तो इसे या रखेगा अच्छिक और यह रोफेक्स जो पैशारी है उसे 370 किलो मीटर की दूरी को 90 किलो मीटर में बदल दिया है ठीक है दस से 12 घंटे की जर्णी को तीन से 4 घंटे क जर्णी में बदल दिया है बाई रोफेक्स पैरी के थ्रू इसे यार रखिएगा इंपॉर्टेंट है चिक और कार्बन डाय अक्साइड के एमिशन को भी कंट्रोल किया है क्योंकि फिर ऐसे जाते तो बहुत ज्यादा कार्बन डाय अक्साइड लगता वह टाइम लगता त चिक इसके लावा जो बोल सकते हैं कि एक लूइस गुलक को जरूर यार रखना गलक को है ना यह अमेरिकन है और यह नोबिल प्राइज लिट्रेचर के लिए पाई है इंको ध्यान रखिएगा ठीक और एक फेमस परस्टन है जिनकी हाल में दत हो गई है भानू अथाया है यह ऑसकर विनिंग कॉस्ट्यूम डिजाइनर थे भारत के अभी पास पास हो गया मर गए विचारे डाइट कर गए तो इनको याद रखिएगा मुसर्ब है और अग्जान में फाइनलि जो है तो बहुत सारी चीजहें मैंने आपको मोटी मोटी चीजह मोस्ट इंपॉर्टन चीजों के फर्म में एक एक और है ऐप्बलिक अफीर अंडेक्स जारी हुआ है इसको भी देख लीजेगा पब्लिक अफेर इंडेक्स में केरल नंबर उन पर है उसको फॉलॉप कर रहा है गोवा और गोवा के बाद चंडी गड़ है तो यह एक इंपॉर्टन चीज़ है इसको ध्यान रखिएगा दूस्तों करने रफेर में बहुत सारी चीज़ हैं लेकिन मैंने बना रखा है पूरा इसको रिवाइस कर लेना है ना मैंने एक मास्टर वीडियो बना रखा है जो कि आपको जब यह चैनल खोलते हो तो दिखता है इंडियन जोग्रिफिक उसे दो से तीन बार अच्छे से देखो ठीक है ट्रांस्पोर्ट पर देख लेना रेलवे ज आइलेंड से कोशन बन सकता है चोटा चोटा जो आइलेंड से इसके लावा साउथ चाइना सी फिर अपना विवाद में चलना है तो इससे कोशन बन सकता है इसके लावा इकवेटर पर कितने देश हैं इससे कोशन बन सकता है टॉपिक ओफ कैंसर एंड टॉपिक ऑफ कैंप कपिटल को नाम है न सौधी अरेबिया अपना नया कैपिटल डिजाइन कर रहा है इसको ध्यान रखिएगा कि काफी सारी चीजे नियूस में तो इनको ध्यान रखना इसके लावा पोजिशन के सबसे देखा जो टर्की आजकल बहुत दियूस में हैं अर्मेनिया और धर बेजान के रीजन को जरूर देंटा ना जिसको लेकर विवाद चल बाइंटा इसकी लोकेशन देख लेना ट के बीच का विवादि-चेतर का नाम ठीके को कोक्ष बक्षोड करके जो नाहम है वह इसको ध्यान रखना इंपॉरतेनी में आसकता है और टर्की बीच में आया तो काफी बड़ा इशू है यह तो जोग्रफी के पार्ट पर ही इसको हम कवर कर सकते हैं करेंड अफेर से जोड़कर है ना बाकी दोगों आपका क्लाइमेट आफ क्लाइमेट आफ वर्ड जरूर देख लेना नोटेशन वगेरा इंपोर्टन्ट है ठीक प्लस आपका सब्सक्रिया आख मैं कोशिश कि हैं कि मैं ज्यादा से ज्यादा चीजों को इस वीडियों मैं आपको बतासकों लेकिन को जो चीज़े छूड गई है घ्ना तो मैं उसको और एक और वीडियो抵ाग और अच्छा वीडियो बनाओंगा थिक प्लीज इन सारे टॉपि को सीरिय बसकते हो और डिसकर्स दो जो भी प्रब्लम है हम सब मिलकों जाथ हैं तो मैं फोकस कर रहा हूं कि अगर आप इतने कर emperor कर लोगे सब मत पड़ो इतना पड़के चले जाओ इस्ट्री के ऊपर भी हम काफी साथ चीजों को बाहर करेंगे आने वाले वीडियो में लेकिन जोग्रफी और साइन्स और करेंट अफेर्स को कैसे आपस में लिंक करके पढ़ना है वो मैंने आपको बताया है आज होप कि आपको समझ प्राबलम में आप मुझसे कनेक्ट हो जाओ मैं आपको सब कुछ एक बार में बताता जाओंगा ठीक है दिए दिए करके हम हर चीज को आपके सामने लेके आएंगे दोस्तों तो हमारा में मोटिफ है आपको डिफेंस के लिए त्यार करना वीडियो कैसे लगा अच्छा